Welcome to our new course 21 Rules of Time Management. Rule number one, set the table. इस रूल में सबसे पहले कोई भी एक्टिविटीज़ करने से पहले हमें उसका पर्पस पता होना चाहिए। तो आप कोई ना कोई एक गोल सेट कीजिए जिस पे आप काम कर पाए। गोल सेटिंग का सबसे ज़बरदस्त नियम ही है थिंक ऑन पेपर। आपका गोल रिटर्न होना चाहिए। रिसर्च कहता है कि only three percent adults have written goals. सिर्फ तीन प्रतिशत लोगों के पास अपना गोल लिखित में है। इसके लिए हम एक seven seven step process follow करेंगे। Step number one, decide exactly what you want. आपको सही में क्या चाहिए वो डिसाइड कीजिए। आपका गोल क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए। वेस्ट ऑफ टाइम क्या है? कोई ऐसी एक्टिविटी को बहुत अच्छी तरह से करना जिसको करने की आपको ज़रूरत ही नहीं थी। इससे बचने के लिए आपके गोल को क्लियर कीजिए, कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। Step number two, write it down. अपना गोल को पेपर पे लिख लेंगे। Step number three, set a deadline. हमेशा कोई भी गोल डेडलाइन के साथ ही होना चाहिए, तभी आप उसे अकम्प्लिश कर पाएंगे। विदाउट डेडलाइन कोई भी गोल्स कंप्लीट नहीं होता। Step number four, make a list. आपके गोल तक पहुंचने के लिए जिन जिन एक्टिविटीज़ की ज़रूरत है उन सभी एक्टिविटीज़ को लिस्ट आउट कर लीजिए। Step number five, organise the list. अपनी लिस्ट को प्लान में कन्वर्ट कीजिए। अपनी सभी एक्टिविटीज़ को प्रायोरिटाइज कीजिए। उनको as a sequence one two three four करके सीक्वेंस में बना दीजिए। Step number six, take action on your plan. अपने जो भी प्लान बनाए हैं उस पर तुरंत ही एक्शन लीजिए। कुछ ना कुछ कीजिए जिससे आप अपने गोल के नज़दीक जाएंगे। स्टेप नंबर सेवन, आपने जो भी गोल सेट किया है उन तक पहुंचने के लिए अपनी लिस्ट में से हर रोज कोई ना कोई एक काम रोज चूज कीजिए जिससे आप अपने गोल के थोड़ा सा भी नज़दीक जाएंगे। इन सेवन स्टेप प्रोसेस के बाद हम एक छोटी सी एक्सरसाइज करेंगे। एक्सरसाइज में आप एक पेन और पेपर ले लीजिए और अपने जीवन के कोई भी दस लक्ष्य, टेन गोल्स आप उस पर लिख लीजिए।
उसके बाद अपने गोल्स को रिव्यू कीजिए और उनमें से सबसे इम्पोर्टेंट गोल, जिस एक गोल को कंप्लीट करने से आपकी लाइफ में बाकी नौ गोल से ज़्यादा फर्क पड़ेगा, उस एक गोल को चूज कीजिए और उस गोल की डेडलाइन सेट कीजिए। डेडलाइन सेट करने के बाद हर रोज़ उस गोल तक पहुंचने के लिए कोई ना कोई एक एक्टिविटीज़ आप करेंगे। इससे आपके जीवन में बहुत ही बड़ा फर्क आएगा। ये बहुत ही पावरफुल प्रोसेस है। आप एक बार इसे करके ज़रूर ज़रूर देखिए। Thank you.